असलाम लीके विवार्स फैसर अंजीर प्रॉप्टि लिंक से एक 6 मर्ना सेल होस की वीडियो के साथ यह बड़ी आड़ की लोकेशन पर सिच्वेटेड़ है इसमें गेरेज है इसमें गेरेज है बड़े साइज का है इस्टेर्स के निचे स्टोर बना हुआ है और यह वाश्रूम है टीवी लॉंजेरिया इसमें बड़ आच्छा यूज़ किया हुए वाल पेपर ओपन किचन सीलिंग वर्क है वेटिलेशन के पॉट अब उसे बहुत जावदस को डिजाइन किया गया है यह वेटिलेशन है इसके इस तरह से इस तरह से इस से इस अब कि दो बेटिलों है जी इसके नीचे इसके नीचे इन दोनों बेटिलेशन के साथ सेप्र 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 अटेच वाश्रूम है इसके इसके शैसे दथी यूश्र किये गर में यह बाटिक के लिए है अंटीक वर्क है बेक साइड पे इसका लांटु की अरिया है यहाँ और यह वेंटिलेशन भी है दोना साइड से वाश्रूम की दिवाने का भी उची है यह इसके साइड बेडरूम है इसके साइड वेंटिलेशन वाश्रूम के साइड वेंटिलेशन है डबल वेंटिलेशन है जबर में किचन दो बेडरूम एक प्राइंग रूम यह वाश्रूम है स्टेर्स पर अच्छा माल पर यूज किया है यह फर्स प्रोल पर हम आगे हैं इसके यह स्टेर्डी रूम है यह इसका टेर्स है बड़ा हुश्रा हवाँ की क्रासिंग की पॉइंटर व्यूस है अगर आप देखें तो एक यह इसकी वेंटिलेशन मन रही है एक की सामने है और यह इसका फर्स बेड्रूम है फर्स फ्लॉर पर इसके साथ भी टेच वाश्रूम है कबर्स नेचे भी दोनों बैड़ में बनी है और यह अपर बनी है यह वेंटिलेशन है ओपर तक टीव लॉजरिया फर्स फ्लॉर का डबल किचन है इसमें जैसा कि आपने देखा नीचे भी किचन था और रही है इसका उपर भी किचन है यह बेड्रूम है जी इसमें भी टेच वाश्रूम है सेम लाइक ग्रॉन फ्लॉर इसका डॉर है और यह इसकी रेड़्िशन इकर रेड़्िशन है जी डार्क रेड़्िशन का वाश्रूम है इसी तरह से इसमें भी कबर्स है अर्मास्ट पूरे गर में हर रूम में कबर्स है यह बेक साइट पर इसका लाउटी एरिया भी है चात भी है इस पर टोटल जो मारबल यूज किया गीए मारबल लगा हुआ स्टेर जारी है अपर हरोव पर हरोव पर भी मारबल यूज किया गया मारबल यूज किया जारी है